मैं तो 2025 तक कहाई है और लान इसलिए बंद रहा फोर्ला नेवी फोर्ला नेवी कि गांधी सेतु जो बन रहा है वो किस तरीका काम अभी तक चला है कहां तक चल रहा है और कब तक प्रोजेक्ट है वो कब तक तक तयार होगा आप लोग मेरे वीडियो पर बने रहें अगर पसंद आए तो लाइक कमेंट सेर करना ना बूले और यह देख सकते फेरेत से ही बन रहा है गांधी सेन्थु नियो गांधी सेतु का पूल जो की यह भी डेरेक्ट हाजीपूर के लिए जायेगा यह जो आप गांधी सेतु पूल देख रहे हैं यह भी गया है हाजीपूर केलिए यह पर काम काफी जोन के से दोınız चल रहा है। गांधी सेतु निव गांधी सेतु पूल जो की डारेक गंगा होते हुए डारेक हाजीपुर जाएगी है और यह जो आप देख रहे हैं यह ओल्ड गांधी सेतु पूल है यह और इसका भी मैं आपको अपडेट दूँगा घर जाके इसका भी जो डवा लाइन का जो काम है जो कि दिल्ली की कमपणी है उन्होंने ये लिया है और फ्रेंड्स इस ब्रीच को बनाने के लिए सरकार ने 1794.37 क्रों रुपया लगाने का घूसना की है जो कि इसे बनाने के लिए निधारे समय तुजार पचीज तक का दिया है पहले अपना नाम बता, अबना नाम नाम हुआ है, हाहे ट में यहां किया करने а meant अम के नाम हमें गाद है अ यह कव तक बन जागए यह यह तो 2025 क्हाईए यह जो बन रह है यह कव इसे बनने से क्या फाईदा होगा इसे फैदा यही होगा कि यह जाम लगता है यह जाम बहुत लगता है इसका मतलब कहां से बस वह जहां से इसका है वहीं से इसका भी यहां शे है मतलब गंगा पार होते ही जाएंगे है न Jang gari लिए जहां तरिय की यह जाएंगी यह जाए है Forland इसकी बंदा士al Conradesa एवी जाम का पार होते ही जाएंगा बहर ही क्का जो बधल करह जाएं enrich झाल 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 प्रोसेस प्रोसेस जो की जहां बड़ी बड़ी समूंदर में जहां ब्रीज बनता है वहाँ ये इस प्रोसेस हो किया जाता है पहले लोहे का एक जैसे देख रहे है देख रहे हैं आपनी को निकाला जाता है मतलब पानी को सुखाया जाता है और उसकी मदद से आसानी से पीलर अंदर चली जाती है और वहां पर आगे में भी आप लोग देख पा रहोंगे मैं जूम कर देखा हूं तो आप लोग देख सकेंगे कि यहां पर देखें यहां पर पिलर का काम लगवक हो चुका है आधा गंगा नदी में पिलर का काम हो चुका है आप लोग देख सकते हैं और इधर इसी के मदद स वहां के उसी तरही के से किलर का जो काम दिया गया होगा